Hello friends, welcome to Aarohi Motors. और आज की Video में हम बात करेंगे मारुति सुजुकी WagonR के बारे में, जिसका fuse और relay सारा कुछ डायग्नोस करेंगे कि कौन सा fuse क्या क्या काम आता है। दो fuse होते हैं, एक इंजन कंपार्टमेंट्स के बारे में और एक डैशबोर्ड अंदर कैबिन के साइड में। तो हम दोनों प्रकार के fuse के बारे में बताएंगे कि कौन कौन सा fuse क्या क्या काम आता है। और अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार पहली बार आए हो तो चैनल को Subscribe कर ले ताकि आपको ऑटोमोबाइल से रिलेटेड हर दिन ऐसी इन्फॉर्मेशन वाली वीडियो मिलती रहे। चलिए ये वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो गाइस हम आ जाते हैं पहले नंबर के relay के ऊपर। जो पहले नंबर का relay है वो है आपका एफ आई मेन relay. इनका मतलब होता है फ्यूजल इंजेक्शन relay. उसके बाद उसके नीचे का जो relay है वो है आपका फ्यूल पंप का relay है। अगर फ्यूल मोटर आपका काम नहीं कर रहा तो एक बार इस relay को चेक कर सकते हैं। उसके बाद उसके नीचे का जो relay है वो है आपका रेडिएटर का है। अब आ जाते हैं उसके बगल में जो आप देख रहे हैं पंद्रह एम्पियर का, वो है आपका F I F I relay है। उसके बाद जो उसके नीचे तीस एम्पियर दिया है वो है आपका स्टार्टर relay. अगर स्टार्टिंग से कोई भी इश्यू आ जाता है तो आप इस fuse को चेक कर सकते हैं। उसके बाद आगे वाला खाली, उसके बाद उसके अगले में जो दिया है पंद्रह एम्पेयर का, वो है आपका हेडलाइट लैंप का है राइट साइड का। उसके नीचे जो दिया है वो भी आपका हेडलाइट लैंप का है लेफ्ट साइड का। उसके बाद उसके नीचे खाली है, फिर उसके बाद आ जाते हैं हम तीस एम्पियर, वो है आपका रेडिएटर का। उसके बाद जो पंद्रह एम्पियर का दिया है वो है आपका फ्रंट फॉग का, जो सामने का दिया है फ्रंट फॉग लैंप उसका है। उसके बाद जो उसके नीचे साढ़े सात एम्पियर का दिया है वो है आपका सीएनजी और एलपीजी वाल्वा का है, जो सेंसर लगा रहता है उसका है। उसके बाद जो उसके नीचे दिया है दस ampere C P R S R, इसका मतलब होता है आपका एसी कंप्रेसर मोटर का है। उसके बाद उसके नीचे जो दिया है तीस एम्पियर, वो है आपका इग्निशन fuse. इग्निशन से कोई से रिलेटेड प्रॉब्लम आता है तो इस बार इस fuse को आप चेक कर सकते हैं। उसके बाद आ जाते हैं ऊपर में जो दिया है आपका चालीस एम्पियर, वो है आपका एबीएस का, एंटी लॉक ब्रेकिंग सिस्टम का है। उसके बाद जो बगल में दिया है चालीस एम्पियर का, वो है आपका पावर स्टीयरिंग का है, जो इलेक्ट्रिक पावर स्टीयरिंग लगा रहता है उसका है। उसके बाद उसके बगल में आ जाते हैं जो दिया है तीस एम्पियर का, वो भी आपका एबीएस fuse का ही है, anti braking anti braking locking system का है।
उसके बाद उसके नीचे वाला relay में आ जाते हैं, पहला खाली, फिर उसके बाद है जो दिया है वो है आपका एसी कंप्रेसर का है। ये भी अगर उससे रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम आते है, कंप्रेसर उसकी जो मोटर है उससे करंट नहीं आया, कुछ भी सप्लाई नहीं दे रहा है, तो आप इस relay को आप एक बार चेक कर सकते हैं। उसके बाद नीचे में दिया है आपका एक और relay दिया है C N G L P G valve, ये भी इसका ही है, relay है। उसके बाद उसके नीचे दिया है relay, वो है आपका स्टार्टर relay. कभी अगर स्टार्टिंग से भी रिलेटेड कोई फॉल्ट आता है तो आप इस relay को चेक कर सकते हैं, relay का भी फॉल्ट रहता है। उसके बाद उसके नीचे एक दिया है relay, वो भी आपको फ्रंट फॉग लैम्प का है, जो सामने में दिया रहता है फॉग लैम्प, वो उनका है। तो गाइस मैंने ये बता दिया आपका इंजन कंपार्टमेंट्स के fuse के बारे में। अब आ जाते हैं हम डैशबोर्ड केबिन के साइड जो लगे रहते हैं fuse, उसके बारे में बताते हैं। तो गाइस अब हम आ जाते हैं जो डैशबोर्ड केबिन के साइड जो रहते हैं fuse सारे, उनके बारे में अब बात करेंगे। तो पहले नंबर का जो 10 एम्पियर दिया है, जो स्टॉप लिखा है, वो है आपका ब्रेक लाइट का। जब भी आप ब्रेक दबाते हो तो जो पीछे में जो लाइट जलते हैं वो उनका है। उसके बाद जो उसके नीचे में दिया है 30 एम्पियर का, वो है आपका एसी ब्लोअर मोटर का, जो डैशबोर्ड के लेफ्ट साइड में रहता है ब्लोअर मोटर, वो उसका है। उसके बाद उसके नीचे में जो दिया है 10 एम्पियर, वो है आपका स्टार्टर सिग्नल का है। उसके बगल में जो 15 एम्पियर दिया है वो है आपका AC AC series, AC series का जो भी एसी सीरीज आप लगाते हो अलग से, वो उनका है। उसके बाद जो उसके दिया है आपका 10 एम्पियर का, वो है आपका रियर फॉग लैम्प का है। उसके बाद जो 10 एम्पियर दिया है वो है आपका पार्किंग लाइट का है, जो पीछे में लाइट जलता है पार्किंग लाइट, वो उनका है। उसके बाद आ जाते हैं नीचे वाले लाइन पर, जो 7.5 एम्पियर का दिया है वो है आपका C N G L P G का है। उसके बाद जो 10 एम्पियर का दिया है वो है आपका रिवर्स गियर लाइट का है। जब उसके बाद जो 10 एम्पियर दिया है वो है आपका ए बी एस का। ए बी एस मतलब एंटी ब्रेकिंग लॉकिंग सिस्टम का है। उसके बाद जो 10 एम्पियर दिया है वो है आपका आपके जो मीटर के जो सारे लाइट जलते हैं वो उसका fuse है। उसके बाद जो 15 एम्पियर दिया है वो है आपका इग्निशन कॉइल का है। उसके बाद जो 20 एम्पियर दिया है वो है आपका वाइपर ब्लेड मोटर का है, जो वाइपर ब्लेड मोटर चलता है वो उसका है। उसके बाद जो दिया है आपका 10 एम्पियर I G S I जी करके, वो है आपका इग्निशन कॉइल सिग्नल का है। उसके बाद आ जाते हैं लास्ट में तीसरे नंबर लाइन पर, जो दिया है आपका 10 एम्पियर, ये भी आपका इग्निशन सिग्नल का ही है। उसके बाद जो 10 एम्पियर दिया है ए बी करके, वो है आपका एयर बैग का है। उसके बाद जो दिया है वो खाली है। फिर उसके बाद आ जाते हैं हम डी एल। डी एल का मत, डी एल का मतलब होता है आपका जो 20 एम्पियर दिया है, डी एल का मतलब है आपका डोर लॉक सिस्टम का fuse, जो आपके जो चारों दरवाजे हैं लॉक होता है वो उसका है।
उसके बाद पंद्रह एम्पियर है जो आपका दिया है वो है आपका हार्ना और हाजार्डा लाइट। हाजार्डा मतलब है जो चार इंडिकेटर एक साथ जलते हैं लाइट उनका है, और हार्ना का, दोनों का fuse एक ही दिया है पंद्रह एम्पियर का। उसके बाद जो दिया है आर आर डी एफ का, यह है आपका, यह है आपका रियर डिफॉग fuse का है, जो लाइट जलते हैं उनका है। उसके बाद आ जाते हैं डोम का। ये जो दस एम्पियर दिया है डोम करके, जो आपके जो छत में लाइट जलता है वो उनका fuse है, जिसे हम बोल देते हैं रूफ लैंप का। उसके बाद आ जाते हैं हम पी डब्ल्यू, जो तीस एम्पियर दिया है, ये है आपका पावर विंडो का है, जो शीशे चढ़ते हैं वो उनका है पावर विंडो का। तो गाइस मैंने केबिन के साइड का भी सारा fuse बता दिया कि कौन सा fuse क्या है और क्या-क्या काम आता है। तो अगर आपको ये हमारा वीडियो पसंद है तो लाइक ज़रूर कीजिए और कमेंट भी कीजिए कि ये आपको मेरा वीडियो कैसे लगा। और अगर हमारे चैनल पर पहली बार आए हो या आप हमारे वीडियो को देखते हो तो चैनल को Subscribe ज़रूर कर लीजिए, ताकि आपको ऑटोमोबाइल से रिलेटेड ए टू जेड इन्फॉर्मेशन मिलती रहे।